इस वीडियो में हम लोग सिलेबस का बात करने वाले, चाहे फाउंडेशन लेवल पे हो, Intermediate पे हो और तीसरा Self-PlacedOnline Module का हो या Final का। तो सिलेबस में कौन कौन सा सब्जेक्ट आने वाला है वो हम लोग इस पर वीडियो में बात करने वाले हैं। तो हाँ, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले जो हम लोग के पास फाउंडेशन लेवल है, इसमें यहाँ पे न्यू स्कीम, जो न्यू स्कीम है, इसमें क्या सिलेबस होने वाला है, कौन सा सब्जेक्ट होने वाला है। तो देखिए, सबसे पहला हम लोग के पास सब्जेक्ट है वो अकाउंटिंग है जो हंड्रेड मार्क्स का। सेकंड नंबर पे हम लोग के पास बिजनेस लॉ जो हंड्रेड मार्क्स का। पेपर नंबर थ्री में यहाँ पे क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, जिसमें यहाँ पे बिजनेस मैथमेटिक्स होगा, लॉजिकल रीजनिंग होगा, उसके बाद स्टैटिस्टिक्स होने वाला है। फिर हम लोग के पास पेपर नंबर फोर है, इसमें क्या, तो बिजनेस इकोनॉमिक्स जो हंड्रेड मार्क्स का। तो ये हम लोग के पास फाउंडेशन का सब्जेक्ट हो गया। तो फाउंडेशन के सब्जेक्ट में ये चार सब्जेक्ट हम लोग के पास मेनली हो गया। अब Intermediate का देख लीजिए, तो ये हम लोग के पास रहा Intermediate. तो Intermediate में हम लोग के पास ग्रुप वन है और ग्रुप टू है, ठीक है। और दोनों ही ग्रुप में तीन तीन सब्जेक्ट करके हम लोग के पास दे रखा हुआ है। सबसे पहले अगर ग्रुप वन का बात करूँ तो इसमें पेपर नंबर वन होने वाला है एडवांस अकाउंटिंग। जो हम लोग के पास पहले अकाउंटिंग होता था ना, तो ये अब हो गया एडवांस अकाउंटिंग। ये कितने मार्क्स का होने वाला है, हंड्रेड मार्क्स का। और डिटेल जो यहाँ पे सिलेबस का होगा उसका भी मैं वीडियो बना दूंगा, बट हाँ एक बार आप लोग देख लीजिए कि हाँ तीनों लेवल पे क्या क्या सब्जेक्ट आने वाला है और यहाँ पे जो Self-PlacedOnline Module आया उसमें क्या सब्जेक्ट होने वाला है वो मैं आप लोग को यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो ये देखिए, तो अब पेपर नंबर टू में क्या है, तो यहाँ पे कॉर्पोरेट एंड अदर लॉ जो हंड्रेड मार्क्स का होने वाला है। पेपर नंबर थ्री में टैक्सेशन, जिसमें इनकम टैक्स फिफ्टी मार्क्स और इनडायरेक्ट टैक्स जो जीएसटी हो गया वो कितना मार्क्स का, तो यहाँ पे फिफ्टी मार्क्स का। पेपर फोर जो कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग, जो हम लोग के पास ग्रुप वन में था कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग, ये आ गया कहाँ पे, तो यहाँ पे ग्रुप टू में आ चुके हैं, ठीक है। इसके बाद हम लोग के पास है ऑडिटिंग एंड एथिक्स, तो यहाँ पे एथिक्स भी एक्स्ट्रा आ गया, तो ऑडिटिंग एंड एथिक्स जो हंड्रेड मार्क्स का। फिर हम लोग के पास यहाँ पे पेपर नंबर सिक्स में क्या दे रखा है, तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट, और यहाँ पे सिक्स बी में तो यहाँ पे स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट। तो ये हम लोग के पास सब्जेक्ट रहा किसका, तो Intermediate लेवल पे। अब Final लेवल पे देख लीजिए, उसके बाद हम लोग देखेंगे यहाँ पे Self-PlacedOnline Module में। तो Final लेवल पे सबसे पहले देख लीजिए, तो यहाँ पे छः सब्जेक्ट होने वाला है। फर्स्ट नंबर पे हम लोग के पास फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, फिर एडवांस फाइनेंशियल मैनेजमेंट, उसके बाद हम लोग के पास advance auditing assurance and professional ethics, फिर हम लोग के पास डायरेक्ट टैक्स, फिर इनडायरेक्ट टैक्स, और उसके बाद हम लोग के पास इंटीग्रेटेड बिजनेस सॉल्यूशन। इसमें क्या बोला, multi disciplinary case study with strategic management. तो ये हम लोग के पास छः सब्जेक्ट होने वाले Final लेवल पे। अब यहाँ पे देख लीजिए, जो हम लोग के पास Self-PlacedOnline Module है, इसमें यहाँ पे हम लोग के पास कितना सेट होने वाला है, तो हम लोग के पास चार सेट होने वाला है। सबसे पहले सेट ए हो गया, फिर हम लोग के पास सेट बी जो कंपलसरी होगा दोनों, फिर सेट सी, इसमें हम लोग के पास क्या बोला, एनी वन ऑफ the जो सब सिलेक्टेड है। तो यहाँ पे जो हम लोग के पास दे रखा है ना, ये सब्जेक्ट यहाँ से यहाँ तक दे रखा है ना, तो इसमें से हम लोग को सिर्फ और सिर्फ कोई एक यहाँ पे सेलेक्ट करना है। फिर इसी तरह से सेट डी में कोई एक हम लोग को यहाँ पे सेलेक्ट करना है। तो देख लीजिए, सेट ए में हम लोग के पास सबसे पहले क्या है, तो यहाँ पे कॉर्पोरेट एंड इकोनॉमिक्स लॉ, ये हो गया। सेट बी में हम लोग के पास strategic cost cost and performance management है। फिर सेट सी है, इसमें से हम लोग को एक सब्जेक्ट चूज करना होगा। इसमें कौन कौन सा सब्जेक्ट हम लोग चूज कर सकते हैं, तो यहाँ पे रिस्क मैनेजमेंट चूज कर सकते हैं, फिर सस्टेनेबल Development and sustainability reporting choose कर सकते हैं, public finance and government accounting, फिर the insolvency and bankruptcy code 2016 choose कर सकते हैं, फिर इंटरनेशनल टैक्सेशन चूज़ कर सकते हैं, फिर the arbitration and and conciliation act 1996 choose कर सकते हैं, फिर फॉरेंसिक अकाउंटिंग चूज़ कर सकते हैं, वैल्यूएशन चूज़ कर सकते हैं, financial service and capital market choose कर सकते हैं, फिर फॉरेक्स एंड ट्रेजरी मार्केट। तो इसमें से हम लोग कोई एक सब्जेक्ट चूज़ कर सकते हैं। अब ये सेट डी वाला देखिए कितना अच्छा है, यहाँ पे आ गया द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, हम लोग संविधान भी पढ़ने वाले हैं, एंड आर्ट ऑफ एडवोकेसी, तो ये हम लोग चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हम लोग के पास क्या है, तो यहाँ पे साइकोलॉजी एंड फिलोसफी, जो psychology and philosophy UPSC level पे होता है, तो वही यहाँ पे साइकोलॉजी एंड फिलोसफी सब्जेक्ट भी आ चुका है। फिर यहाँ पे एंटरप्रेन्योरशिप एंड स्टार्टअप इकोसिस्टम, फिर डिजिटल इकोसिस्टम एंड कंट्रोल, ये सब आप लोग चूज़ कर सकते हो। और आप लोग कमेंट में बताएं कि आप लोग सेट डी में से कौन सा सब्जेक्ट चूज़ करने वाले हो, ठीक है। तो ये हम लोग के पास रहा, ये चारों ही मतलब तीनों लेवल पे, प्लस में हम लोग के पास जो Self-PlacedOnline Module दे रखा था, इसमें क्या क्या सब्जेक्ट आने वाला था ये मैं आप लोग को बता दिया। इसी तरह से छोटा छोटा वीडियो लेकर के हम लोग बाकी सब्जेक्ट का भी देखने वाले हैं, जो यहाँ पे सिलेबस हो गया, चाहे यहाँ पे Self-PlacedOnline Module क्या होता है, Articleship के बारे में किस तरह से रजिस्ट्रेशन करवाना है, तो इस तरह से छोटा छोटा वीडियो देखने वाला। लिंक आप लोग को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा प्लेलिस्ट का, तो वो आप लोग चेकआउट कर लीजिएगा। और हाँ, क्लासेस अगर आप लोग लेना चाहते हो, न्यू कोर्स का तो जल्द आने वाला है, बट हाँ ओल्ड कोर्स में अगर क्लासेस लेना चाहते हो तो अभी जस्ट रुपीज़ फाइव फिफ्टी वन और ये लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए ऑफर है, तो आप लोग क्लासेस परचेज कर सकते हो। क्लासेस के लिए आप लोग सिंपली क्या कर सकते हो, तो अगर आप लोग Android User है तो EduHub3 Play Store से डाउनलोड कर सकते हो। iOS User के टाइम में ClassPlus, जहाँ कोड यूज़ कीजिएगा VQBYA, Laptop या Desktop में, तो ये वेबसाइट सब रहा। अगर किसी तरह का इन्फॉर्मेशन चाहिए तो seven six double three zero nine one three five nine पे व्हाट्सअप या टेलीग्राम कर दीजिए। और ये सब सोशल मीडिया का लिंक है, तो आप लोग यहाँ भी आकर के फॉलो कर सकते हो, ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। चलिए, अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक भी कर दीजिए वीडियो को, और चैनल पे सब्सक्राइब पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर दीजिए, और हाँ अपने फ्रेंड के साथ ज़रूर से ज़रूर शेयर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, बाय, टेक केयर।